हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से जेपी पावर की। जेपी पावर जो एक कंसोलिडेशन मोड के अंदर नजर आ रहा है और अगर ब्रेकआउट किया तो काफ़ी बड़ा धमाका कर सकता है। तो कहां पर इसका ब्रेकआउट हो सकता है और कितना नीचे आ सकता है, किस लेवल पर लेना चाहिए, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो चार्ट स्ट्रक्चर को सबसे पहले देखते हैं, किस टाइप का चार्ट, चार्ट स्ट्रक्चर है। वन वीकली चार्ट का आप यहाँ पर देख सकते हैं, वीकली चार्ट में लगा रखा है। स्टॉक आर एस आई जो है 58.67 के आसपास का है और मजबूत दिखाई दे रहा है। अभी चार्ट स्ट्रक्चर में कोई भी कमजोरी इसके अंदर नजर नहीं आती है। आप देखेंगे ये जो ग्रीन लाइन मैंने लगा रखी है, ग्रीन लाइन की काफ़ी अपनी इंपॉर्टेंस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी बार इसके ऊपर रेजिस्टेंस इसने फेस किया और ऊपर के लेवल पर देखिए जब ये इसको ब्रेक करके ऊपर गया पहले तो ऊपर के लेवल पे इस, इसी ग्रीन लाइन को इसने सपोर्ट भी बनाया। यहाँ पर जब ब्रेक हुआ तो स्टॉक जो है काफ़ी नीचे जाता हुआ नजर आया। अभी आप देखेंगे इसी ग्रीन लाइन के ऊपर ये स्टॉक जो है बार बार सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ पर इसी ग्रीन लाइन के ऊपर इसने रेजिस्टेंस भी फेस किए, बट अब यहाँ पर जो है सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। ये सपोर्ट लेवल है लगभग 6.6 के आसपास का, 6.5 के आसपास का। और इसकी सबसे बड़ी बात देखेंगे, ये जो मल्टी ईयर्स के जो ब्रेकआउट हैं उससे पहले का रिट्रेसमेंट आपको यहाँ पर नजर आ रहा है। जो दस रुपये के आसपास का मल्टी ईयर इसका आप देखेंगे यहाँ पर था और यहाँ पर ही इसने दस रुपये के आसपास का लेवल को टच किया, वहीं से जो है स्टॉक थोड़ा सा नीचे आया साढ़े छः रुपये के आसपास। और ये रिट्रेसमेंट है तो कोई करेक्शन इतनी लंबी चौड़ी नज़र नहीं आती है। इससे पहले भी आप देखेंगे जो पूरा का पूरा चार्ट स्ट्रक्चर आपको इस टाइप से नजर आएगा। यहाँ पर देखिए कि सेम चार्ट पैटर्न आपको नजर आएगा कि यहाँ पर जो स्टॉक था इस लेवल तक जब पहुंचा, आप देखिए जो अभी दस रुपये दिखाई दे रहे हैं, पहले तीन रुपये तक ये पहुंचा। अगेन देखिए थोड़ा सा नीचे आके रिट्रेस किया और फिर अगेन ऊपर जाता हुआ नजर आया। सेकंड लेवल पर आप देखेंगे, यहाँ पर आप देखिए जो स्टॉक था इस लेवल पर पहले भी पहुंचा, अगेन यहाँ पर पहुंचा। तो यहाँ पर ब्रेकआउट करने से पहले देखिए फिर अगेन जो है रिट्रेस हुआ, उसके बाद ऊपर जाता हुआ नजर आया। अगेन आप यहाँ पर भी देख सकते हैं इसी लेवल को जब इसने ब्रेकआउट करना था, आप देखिए यहाँ से ब्रेकआउट इसने इस लेवल को जब रजिस्ट किया तो आप देखिए इसी लेवल तक पहुंचा और उसके बाद अगेन जो है रिट्रेस किया और उसके बाद ब्रेकआउट किया। तो तीनों ही लेवल सेम इसने ब्रेकआउट किए हैं और अभी सेम चार्ट पैटर्न इसका यहाँ पर भी बनता हुआ नजर आ रहा है कि यहाँ पर भी सेम ये ब्रेकआउट कर सकता है। इसके जो लो हैं वो भी देखेंगे आप, यहाँ पर जो लो बनाया था ये लो उसके ऊपर है, ये लो उससे भी ऊपर है, ये लो उसके ऊपर बनता हुआ नजर आ रहा है और ये लो उसके भी ऊपर है। जो नेक्स्ट लो बनेगा वो उससे भी ऊपर बनता हुआ नजर आएगा। तो लो लेवल के ऊपर आप देखेंगे, अगर इसे हम डेली चार्ट के ऊपर कन्वर्ट करें तो इस टाइप का चार्ट पैटर्न आपको नजर आएगा। जो ग्रीन लाइन है जैसे मैंने पहले ही बताया उसके ऊपर काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग इसने सपोर्ट अपना बना रखा है और वहीं से ये बाउंस बैक हुआ। अगर ये 6.5, 6.6 की रेंज के अंदर कभी भी आपको मिलता है इसके ऊपर तो आ, मुश्किल है इस सपोर्ट को अभी ब्रेक कर पाना, क्योंकि मल्टी ईयर्स का जो पहले भी इसने इसके ऊपर ही सपोर्ट लिया था, रेजिस्टेंस भी फेस किए, तो आ, ये काफ़ी मजबूत सपोर्ट है। 7.95 के आसपास अभी ये स्टॉक जो है काम कर रहा है और इस वाली जो लाइन थी ऊपर से जो स्टॉक जो है नीचे आ रहा था उसको ये ब्रेकआउट ऑलरेडी कर चुका है और इसके ऊपर निकल रहा है। तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे जब ये दस रुपये के आसपास स्टॉक पहुँचेगा और उसको जब ब्रेकआउट करेगा तो स्टॉक के जो टारगेट्स निकल कर आएंगे चौदह से पंद्रह रुपये के ईजिली निकल कर आते हैं। तो नीचे के लेवल के ऊपर आपको जो ध्यान रखना है वो है सबसे पहला जो आपका रहेगा नीचे का लेवल वो 7.6 के आसपास का रहेगा कि 7.6 के आसपास अगर स्टॉक आता है तो बिल्कुल आपको लेना है। उसके बाद जो है 7.3 के आसपास का जो लेवल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है, उसके ऊपर भी आपको नज़र रख के चलना है। ये सभी लेवल जो है अकमुलेशन के लेवल्स हैं, आप इस लेवल्स के ऊपर अकमुलेट कर सकते हैं। और बाई चांस आपको 6.6 के आसपास ये स्टॉक मिलता है इस लाइन के आसपास कोई भी मार्केट करेक्शन में, तो बिल्कुल आपको इसे अकमुलेट करके चलना है। और 6.4 का आपको स्टॉप लॉस जरूर रखना है अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं इसके अंदर, क्योंकि अगर इसको ब्रेक करता है और नीचे जाता है तो स्टॉक जो है काफ़ी नीचे जाता हुआ नजर आ सकता है, जो कि लेवल बनते हैं पाँच रुपये के आसपास के। तो वैसे मुश्किल है इस लाइन को ब्रेक कर पाना, तो आप धीरे धीरे इसके अंदर अकमुलेट कर सकते हैं। दस रुपये को जैसे ही ब्रेक करेगा तो चौदह रुपये के आसपास स्टॉक इजीली जाता हुआ नजर आएगा। Thank you, धन्यवाद।